जैसा कि आप और हम सभी जानते हैं कि 10 में से प्रते 5 वेती किसी ना किसी स्वास्त संबंदी समस्यां से जूज रहे हैं जैसे हाट के समस्या पी-पी, सुगर, ठकान, बजन का असंतलन होना इत्यादी ये सारी समस्या हैं हमारे आजपास घर में सभी जगे हैं इनका कारण क्या है, इसकी मुख़ज़े है, बोजर में पोसितनों की कमी और मार्केट में मिलने वाली बस तुमें मिलावट रोज याश में अपवारों में आता रहता है मिलावट से साबदान अ कैस और मिलावट की चीज़े रहती हैं मिलावट वाले सामान से ही हमारे घर में बिमारी आती है लेकिन में अपने आपको बहुत सोबाक्साली खुछ किसमत मानता हूँ समझता हूँ कि मैं एक इसी सहंचता से जोड़ा हूँ जो इन सभी विश्यों पर कार करती है जैसे की स्वास्तरक्षा मारकेट में तो मिलावट सामान है लेकिन मैं ऐसी संस्ता से हूँ कि जिसमें स्वास रच्छा पहला उद्दे से दूसरा उद्दे से नए भायत का निर्मान तीसा उद्दे से स्वाव लंबन मैं अपने समझता हूँ तो मैं आज डिस सिस्टम की बात कर रहा हूं जिस अभ्यान की बात कर रहा हूं उसको कहते हैं नाम से जाना जाता है में एक प्रोड़क्ट से शुरुवात करके आज देरी जीवन में काम आने वारे लगबक 500 से ज्यादा उत्पाद हो चुके हैं जो फोटू देख रहे हैं इसमें करीब करीब जो भी उत्पाद हैं सारे हम सुवे से लेके स्याम तक उप्योग करते आ रहे हैं जो करने की मार्क स्वास्तबर्दक हैं कोई मिलावटी नहीं है इसमें स्वास्तबर्दक है और बाजिक कीमत प्राइज जो भी कीमत है उनकी मार्केट से कम है उससे अच्छी है जैसे उधारन के लिए हम देखते हैं स्खाद तेल हेल्थ गार्ड के नाम से आता है फिजीकली रिफाइड प्राइस ब्रेनोल है जो की तीन एंटी ऑक्सिएंट प्राकतिक एंटी ऑक्सिएंट से भरपूर है कौन-कौन से एक तो ओजिनोल है एक टोको ट्रिनोल और एक ट यह सा माना जाता है कि डाइड की सुरुआड उननिस शो उन्सेट में अमेरिका से हुई थी लेकिन 1990 के बाद भारत में डाइड सेलिग की सुरुआत हुई कापी समय बाद और आज विस्व के अधिकतर देशों में डाइड सेलिंग मेतड पर सली थे है लेकिन डिसंबर दो यार इसमें भारत सरकार को यह बात समय में आई कि डार्ट सेलिंग के लिए रूल्स और रेगुलेस्टन बनाना चाहिए जिसे हम 2017 डारिक्ट सेलिंग डूल्स 2021 कीएते हैं और डारिक्ट सेलिंग को एक लीगल प्रचान मिली भारत में सरकार कर रहा है और अब हम यह कह सकते हैं कि सिस्टम को दीजरे सामाजिक मानता प्राप हो रही है थापी समय के बाद अब मैं जिस संस्ता के बात कर रहा हूं इसमें इसनके संचालत हैं स्रीमान टीशी साबरा जी जो 1977 से कपड़े के व्यापार में सरलंग थे उन्हों होने सनte 2000 में की और अब देखता है किए सिस्टम में केरियर बनाने और पेसे इंकम लेने के अफसर भी मोझो और लेकिन पbrarने चाहते हैं कियां मिलना चाहते हैं कि कैसे मिलते हैं तो मैं इसके बारे में आपको कुछ बताना चाहता हूं यह ऐसा सिस्टम है टारिक सेलिंग इसमें कोई भी पैसा कुझी नहीं लगानी हमको और नहीं कोई दुकान खोलनी है कोई निश्चित दुकान नहीं खोलनी उसका फिक्स समय भी देना अपने मंदनुसा पार्ट टाइम या फुल टाइम कर सकते हैं जब पैसा नहीं करना तो कुछ त्याग भी नहीं करना इसमें इतना जादा उसके बाद इसका हिसाब किताब भी आपको नहीं रखना है जब हिसाब भी नहीं होसकते हैं जैसे कि नौकरी ब्यापार खेती मजदूरी ये सारे काम हर पूव्य कर रहा है इन काम के वदले आपको और हमको जो भी हम काम करते हैं पैसा रुपया हमको मिलता है लेकिन उस पैसे का हम करते क्या है men खर्श करते हैं अब खर्चा करने मार्केट में जाते हैं लेकिन खर्चा करने के बाद क्या होता है हमारे पास बच्चत जीरो होती है खर्च करके फर्म वोई क्यों काम पर लोड जाते हैं लेकिन अगर अगर WEAR हम हम अमीर बन सकते हैं कि अगर हम अमीर बन सकते हैं नहीं अगर हमको अमीर बनना है तो क्या करना होगा ship Clayton से इंकवाना सुरू हो जाए तो हम अमीर बन सकते किस तरिके से देखते हैं tensions को मो जो हुगा कर रहे हैं अगर निस्कों तोकांदार जो भी सामान हम लेने जाते हैं वह अपने घर नहीं बनाता है वह बनाता है इस तरी के देखाया है का सामान अगर मजार से उठाते हैं तो वह कंपणी से पचास रुपया उससे कमें निकलके चलता है इसी बीच बहुत बड़ा कंपणी खर्च कर जैती है एडबटाइजमेंट पर जिसका एड हम देखते हैं टीवी अख़वारों पर उसी के द्वारा हम सामान की विक्री खरिदी विक्री मार्केट से करते हैं अब ट्रेडिंस बिजिनस में हुआ क्या कि इसको हटा के डारेक् आपको पहुचाने लगा इन चारों चीजों को दिब्बे में बंद करके हटा दिया और जो वीच का 55% इन में बट रहा था टारेक्ट सेलिंग सिस्टम बना कर डारेक्ट गरहा को इस सेलिंग में हम को जोइन होना एक तो क्या करने पड़ेगा ओन लाइन आवजन भर कर सब परवानपत्र आइडी प्रूप चाहिए निवास परवानपत्र एड्रेस प्रूप पेंट कार्ड यदि है तो लगाईए बेंट खाता मस्ट है और उसकी फोटू जिसका फोटू परवानपत्र है इन चीजों को हम ओनलाइन सब्मिट करकर अपनी जोइन कर सकते हैं सिस्टम क हो उसके बाढ़ करने के बाद फायजें क्या है पेला फायदा स्वास्ठला क्यों किक्वीक्त माल हमारे पास कंपणी से बनके आरा है उसको विछव मीचोलिय नहीं दो मिलावट की भूझज़ करते हैं उसकी ख पर दस से लेके बीस परसेंट की छूट आपको हाथो आद दी जाती है मार्केट में यह कोई सुविदा नहीं थी उसका तीसरा लगाता अगर हम छे महीने खईदी करते हैं उसकी कुल पीवी जो भी होती है उसका बारा से सोला प्रतिशत के उत्पाद आपको फ्री दी आते है पीवी का मिलब जो आपके बीच में दुकांदा होल सेलर और जो भी उनका बचे जाता है उसको पीवी अब लगातार जो हम मार्केट से भी खईदते आ रहे हैं अगर इसमें लगातार छे महीने और हमेशा के लिए खईदते हैं तो सामान आपको प्री मिलेगा उसके बाद प्रतिमा आप जो भी खईदी पीवी का करते हो इस पर दस प्रतिशत अतरिक बोनस आपको दिया जाता है इसके बाद लेकर वाइस परसेंट बोनस आपको मिलता है आपकी खईदी पर आपके टीम दोरा बनने पर अगला फाजाए है तीन से आठ परसेंट रोल्टी इंकम मिलती है सिस्टम में उसके बाद एक से लेके पांच परसेंट टेगी का बॉनिस भी मिलता है रोल्टी इंकम क्या होती है रोल्टी इंकम पूरे विस्व में तीन लोगों को मिलती है और लेखक गायक और व्यग्याने इन लोगों को रोल्टी इंकम मिलती है पूरे विस्व में लेकिन आप और हम इस रेनी में नहीं आते नहीं आसा ते लेकिन चोथी इंकम जो रोल्टी की है वो इस डारेक्ट सेलिंग में है बिलो आर्सीम बिंग इस द्वारा पसके बाद आये आर्सीम की बरतवान इस ती पर एक नज़े डालते कि आर्सीम आज क्या है इसकी जो विश्थित बत्रबरं बत्रन ववस्था है पूरे भारत में एकसी सठीज इसकी हो चोंगी हर ग़रे हर गली मोतने में डानी में हर जगे इसकी डिस्पिलेबोल हैं दस वी से जार पचाई जार कमाल हर जेगे रखा रहेता है उसके बाद आर्शिम की उत्पादे ने काई यहां भी कई जिद्धेगे खुल चुकी है कैसे भीलवाडा में प्लांट है जो बना हुआ है उत्तरा खेंट का प्लांट गोहाटी का प्लांट और भी कई जेगे बनते जा रहे हैं और दूसरी बात है अत्या दुनिक जाच उपरनवा प्रसिशित जाच करता के द्वारा एक लेव का निर्मार्वी इस्टुमेंटल लेव भीलवाड़ा में केमिकली ले लेव इन लेवों से बुज़र कर चेक होकर ही आपके और हमारे घर तक यह सामान उत्पादन पहुंचते हैं यानि कि पास रक्षा जो है वह पहला उत्ज़र से कंप्री का इन लेव से निकलता है लेकिन आर्टेम में इंकम के तरीके क्या है तीन तरीकें सर्थ पहला तो प दो